दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप घर बैठे ही canara Bank या फिर Syndicate bank में किस तरह से अपने debit card की पिन जनरेट कर सकते हैं, या फिर अपने debit card को ब्लॉक कर सकते हैं, या फिर debit card के लिमिट को सेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको चलना होगा canara Bank के net banking की ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो इसके लिए आपको जाना है गूगल में और क्रोम ओपन करने के बाद canara Bank आपको सर्च कर देना है। सबसे ऊपर में ही canara Bank डॉट कॉम जो कि ऑफिशियल वेबसाइट है canara Bank की, ये आपको दिख जाएगी। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने net banking शो होगा होम पेज पे ही, तो वहाँ पर आपको टैप कर देना है। net banking पे टैप करने के बाद आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। तो आपको सबसे ऊपर वाले जो net banking रिटेल है उस पर टैप करना है, या फिर आप डेस्कटॉप साइट से भी जा सकते हैं। तो net banking रिटेल पे आपको टैप करना है। जब net banking रिटेल पे टैप करेंगे तो आपसे आपकी यूज़र आईडी पासवर्ड मांगी जाएगी। यहाँ पर आपको अपने इंटरनेट बैंकिंग की यूज़र आईडी और पासवर्ड दे देना है, फिर कैप्चा डाल के आपको लॉगिन कर जाना है। अब दोस्तों, यहाँ पर आपके पास अगर canara Bank के इंटरनेट बैंकिंग की यूज़र आईडी और पासवर्ड नहीं है तो हम आपको बता देना चाहेंगे कि यूज़र आईडी आपको तभी मिल जाती है जब आप अपना खाता खुलवाते हैं, और पासवर्ड जो है आप यहाँ पर एक्टिवेट कर सकते हैं, यानी कि पासवर्ड जो है आप खुद से सेट कर सकते हैं यूज़र आईडी को एक्टिवेट करके। यूज़र आईडी हम कैसे एक्टिवेट करते हैं इसकी वीडियो मैंने पहले ही बना रखी है, आपको आई बटन में मिल जाएगी या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक कर सकते हैं। उस वीडियो को देख के आप जो है canara Bank में अपने यूज़र आईडी को एक्टिवेट करके नया पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। फिर आपके पास आपका इंटरनेट बैंकिंग का आईडी और पासवर्ड आ जाएगा। तो यहाँ पर चलिए हम जल्दी से इस पे अपना जो है यूज़र नेम और पासवर्ड, चूँकि मैंने पहले ही बना रखी है, मैंने online account open करा था, तो यहाँ पर हम अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के कैप्चा डाल देते हैं, फिर लॉगिन पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों, हमने यहाँ पर अपना लॉगिन यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के कैप्चा डाल दिया है। अब चलिए यहाँ पर हम ये यहाँ पे लॉगिन पे टैप करते हैं। तो फाइनली आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर canara Bank के net banking में लॉगिन कर लिया है सक्सेसफुली। अब हमें यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करते हुए मेन मेनू पे टैप करना है, फिर कार्ड्स पे आपको टैप करना है, फिर मैनेज debit card पे टैप करेंगे तो आपके सामने जो है आपके कार्ड की डिटेल्स आ जाएगी। यहाँ पर कार्ड्स पे टैप करते हैं, मैनेज debit card पे टैप करते हैं और यहाँ पर देखिए हमारे जो अकाउंट से कार्ड लिंक है वो यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर हम पिन भी सेट कर सकते हैं, debit card को ब्लॉक भी कर सकते हैं और हम इसके लिमिट को भी सेट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर सेट पिन पे हम टैप करते हैं, चूँकि हमें पिन जनरेट करना है तो नया पिन कोई सा भी आपको दे देना है। दोस्तों, हम आपको यहाँ पर बता देना चाहेंगे कि हमने online account open किया था और जो debit card है वो हमारे घर पे इंडिया पोस्ट से आया था, लेकिन मैंने इसके पिन को अभी तक जनरेट नहीं किया है। तो यहाँ पर हमने दो पिन कोई भी अल्टरनेट यहाँ पर डाल दिया है। फिर आपके debit card की एक्सपायरी डेट डालनी है, शुरू में आपको मंथ डालना है, फिर आपको ईयर डाल देना है और उसके बाद सेट पिन वाले जो आपका हाईलाइट ब्लू आइकॉन दिखाई दे रहा है उस पर आपको टैप कर देना है। ध्यान रहे दोस्तों, इस पे टैप करने के बाद आपको अपने transaction password और आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगी, उसे दर्ज करना होता है। लेकिन मैंने अपने debit card को अभी तक एक्टिवेट किया ही नहीं है, चूँकि मेरे पास transaction password नहीं है। तो दोस्तों transaction password किस तरह से जनरेट करते हैं इसकी भी वीडियो मैंने पहले ही बना रखी है, आपको आई बटन में दिख जाएगी। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, transaction password generate करने के लिए आपके पास पिन कोड जो है आपके debit card में सेट होना चाहिए। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे ही हमने सेट पिन पे टैप किया, यहाँ पर हमें पासवर्ड देना है, transaction password, और उसके बाद रजिस्टर नंबर पे जो ओटीपी आई है वो देना है, फिर सबमिट कर देना है, हमारा जो है पिन जनरेट हो जाएगा। लेकिन सबसे बड़ी मुसीबत यहाँ पर यह है कि मेरे पास transaction password नहीं है, चूँकि मैंने अपना debit card जो है पहले से एक्टिवेट ही नहीं किया हुआ है। दोनों में से कोई चीज़ एक्टिवेट होना चाहिए, या तो आपका debit card activate होना चाहिए पहले से, या फिर आपके पास transaction password होना चाहिए पहले से। अगर आपके पास transaction password है तो यहाँ पर debit card का पिन चेंज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास transaction password नहीं है और debit card का पिन जनरेट कर दिया है यहाँ पर आपने किसी एटीएम के ज़रिए से, तो यहाँ पर जो है आप transaction password भी बना सकते हैं। तो प्रॉब्लम यहाँ पर आके फंस जाती है, जो कि मेरे साथ खासकर हुआ है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन मुझे उम्मीद है कि आपके साथ ऐसा नहीं हुआ होगा। तो इस तरीके से आप canara Bank या फिर Syndicate bank में debit card के पिन को जनरेट कर सकते हैं काफ़ी आसानी से इंटरनेट बैंकिंग के ज़रिए। आपके लिए ये प्रोसेस वर्क किया या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। अगर आपका भी अकाउंट ऑनलाइन है तो मुझे नहीं लगता है कि आप यहाँ पर जनरेट कर पाए होंगे, चूँकि ना तो आपके पास पिन होगी या फिर ना ही आपके पास transaction password. तो ये थे canara Bank में प्रोसेस debit card के पिन को जनरेट करने की। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह की वीडियोस पाते रहने के लिए कोई भी सवाल के लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। आज के वीडियो से इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में। हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.